25 जनवरी यानि की कल है इस वर्ष की 2024 की पहली पुर्णिमा सबसे बड़ी पुर्णिमा पॉसी पुर्णिमा तो आज की इस वीडियो में हम आपको गुरुजी पने प्रदिप जी मिस्टर जी द्वारा पुर्णिमा को किये जाने वाले रोग मुक्ति वाला एक बहुती विसे सरीर में आ नहीं पाएगा आपको छूबी नहीं पाएगा तो क्या है यह उपाई इसको जानने के लिए आप वीडियो को अंतक जरूर देखे गुरुजी पंडिर प्रदीप जी मिस्टर जी ने अपनी पिछली कता में इस उपाय का वर्णन करते हुए बताय थी कि अगर आ जहांत ही जादा विक हो गया है या घुटने में दर जाता है चोटी से चोटी बिमारी हो या बड़ी से बड़ी भीमारी था एरेड बीपी शुगर कोई सा भी भीमारी हो आप चाहते हो कि आपके सरीर को वो छोड़ दे आप रोग मुक्त हो जाए तो आपको इस सुपाई क गुरुजी ने कहा कि पुर्णिमा की रातरी को यानि कि रात के समय आपको इस सुपाई को करने के लिए आपको मातरे एक पीपल का पत्ता लेना है और थोड़ा सा चावल रातरी को पुर्णिमा की रातरी को अपने हाथ में पीपल का पत्ता और उसके उपर थोड़ा सा चा आँखों से इस पर्श कराने के बाद आपको खुद से ही अपने सरीर का साध बार गयारा बार 21 बार जितना बार आप चाहो आपको उतार लेना है। और फिर उतारा करने के बाद उसको आपको अपने घर के दर्वाजे के बाहर राद भर पुर्णिमा की रातरी को पुर्णिमा की रौष्णी में आपको उस पत्ते और चावल को रखे रहने देना है। आपको उस पिपल के पत्ते को ले जाकर किसी भी तलाब में बावरी में बहते हुए पानी में बहा देना है। दीखाया है उसका लाब नहीं मिला है तो आप पुर्णिमा की रात वाला इस विसेश उपाय को जरूर करके देखे बाकी उपाय को पुर्या होने में भले तीन मेहने लग सकते हैं। पर इस विसेश उपाय को करने से पुर्णिमा की रातरी की इस विसेश उपाय को करने से मातरा एक रातरी में ही आपको अराम लगना शुरू हो जाता है। पर आपके सारे रोग दो सब भी दूर भाग जाते हैं। और आपको दुबारा वो बिमारी चुब ही कोई भी बिमारी आपके पास आप भी नहीं पाती है। भी नहीं पाती है तो बहुत ही विसेश उपाहे गुरुजी ने बताए कि सिव महापुरान की कथा वर्णन करती है कि एक पत्ता पीपल का एक पत्ता बावन हजार ब्रामभनों की साक्षी कराता है उनका आशिरवाद आपको प्रदान करता है सांती पीपल के एक पत्ते में स् हैं आपको रोगों से मुक्त कर देती है आपके शरीर के सारे रोगों को दूर कर देती है तो यह बहुत ही विसेश उपाहे हैं जो आपको पुर्णिमा को यानि की 25 जनवरी को इस वर्ष II् Venus की पहली पुर्णिमा को रोग्मुक्ति के लिए है इस विसेश उपाहे को करना ह रात के समय में आपको इस सुपाय को करना है तो आप बिलकुल भी ना चुके कोई भी बिमारी हो बड़ी से बड़ी हो चोटी से छोटी हो कोई भी अगर बिमारी आपका पीछा नहीं चोटी है बिमार पर रहे हो आप तो आप इस सुपाय को कर सकते हो या अगर आप बिमार न हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर सकते हो और अपने परिवार वालों के साथ या अनिसी भक्तों के साथ इससे शेर भी कर सकते हो ताकि उन्हें भी गुरुजी द्वारा बताए इसी महापुराण की विशेज उपाय की जानकारी प्राप्त हो सके और वो भी से करके नराय का 52,000 ब्रामनों का महादेव की विशेज क्रिपा प्राप्त कर अपने जीवन के सारे रोगों को कस्टों को दूर कर अपने जीवन में आनंद और सुक्की प्राप्ति कर सके हर हर महादेव